हाई किड्स हाई सार देखा अभी चुछ तुम्हेरे पास एनोल एक्जाम में जो क्वेशन पर आया था ना ये क्वेशन था उसमें वह संक्या बताईए जो 121 19 के योग से पांच कम हो योग मतलब जोड एक्सो एक्टी सर उननिस मिलके कितना होगा कि किस और निस दिमाख लगाओ जो रहा है बीस और दस तीस और एक दस तीस और दस तो कितना हो गया एक्सचा एक्सचावज में श्यक्म 144 144 140 में 6 का 144 माचिस की डिबी क्या अगरती होती है गनाब वर्ग तो उपर से देखने पे लगती है न 2-dimensional में 3-dimensional होती है वैसे तो निम्र में सबसे छोटी भिंद है 1-3 अब देखो यह 4-3 है यह तो 1-something हो जाएगा यह 3-5 है यह भी 1-point something हो जाएगा अब देखो 3 से जब हम 20 में भाग देंगे 2 में भाग तो जाएगा नहीं point लगेगा 3 चके 18 और जब हम इसमें देंगे तो फिर 0 point लगेगा तो एक यागे 0 लग देंगे तो कितनी बार भाग जाएगा तीन कापक 10 में कितनी बार जाएगा तीन बार तो यह 0.3 सबसे चोटी संक्या होगा इन में से तो यह वाली सबसे चोटी बिनने है कितने 25 पैसे किस सिक्क्रे मिलकर 2 रुपे बनेंगे गड़ी की सेकंड की सुई 15 सेकंड में कितने अंस गुमती है अब देखो माना यहां पर थी सुई अब यहां पर चलेगी तो कितने का डिगरी के कौन मन गई अब देखो क्या है यह चार हजार बारत असमलब दो वा चार हजार ग्यारत असमलब तीन नौनों का अंतर है इसमें से इसको क्या करना है गटाना है 11.399 गटाओ 10 में से 9 गया 9 में से 9 गया 9 में से 3 गया 8 1 में से वन गया कितना है कौन से वाला अंसर प्रश्ण को हल करके सही उतर लिके एक विर्थी की 36 सिंटिमेटर है उसका व्यास कितना होगा 12 बारा दूना होता है न इन सब को जोड़के कितना aja एगा अब देखो 5.0060, 60 65, 50, 65 55 60 में कितना जोड़ना है है यह छह लाक यह नहीं जोला कि यह तो लगाना ऐस प ρ country 11234512 affirm 256 संख्याइ आसे यह संख्याइड 5756 यह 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 और ये को अवरोह कम में लिए अवरोह मतलब बड़े से छोटे को आरो ही मतलब चोटे से बड़े कर आरो ही मतलब बड़े से छोटे को इन में से सबसे बड़ी संक्या कौन सी है सबसे पहली ये नोसो चोटर फिर नोसो 47 फिर 794 ठीक है फिर 759 और लाश्ट में 400 बसर बसर तो समय सेमी है तो उसे तो पता चलेगा नहीं तो आगया वाली संक्या हो से फिर पता गरना पड़ेगा देखो 6000 मीटर को किलो में बदलिए च्छे किलो मीटर 28 के गुणान खंड कीजिए यहिस हो सकता है चुद्धा दुने हो सकता है और और बी छोटा हो सकता है साथ दुने चौदा दूने ठीक है pass को पूरा करें कर सकते पूरा कर पार्ट यहीं ट्रेंगल बनेगा है बेर पहले पॉइंट यहां पर यह उपर गया फिर यह कॉर्णर में आया आप कहां जाएगा जेए अपर यह उपर थे फिर यह नीचे गए फिर इधर आप जाएंगे तो इस अधर निम्न प्रशनों को क्या बनाना है कोन बनाना है 30 कोन कैसे बनेगा इसे बनेगा लगबग चांदी की साहित से बनाना थाओ ठीक है यून कोन होता न थर्टी को तीन बटी चार की कोई सम्तुलिबिन लिके बताओ सम्तुलिबिन तीन बटी चार की चे बटे आठ बार बटे बार बटे सोला चोबिस चोबिस बटे थर्टी टू एक और बताओ कि अटालेस बटे तिन दूरी की दूरी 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 तोपचास किलो मीटर अब वह बोढ़ने की एक किलो मेटर बराबर कितना सेंटी मेटर है पचास सेंटीमीटर तो 250 किलो मेटर ब्राबर कितना सेंटीमीटर होगा क्या गरना पड़ेगा किसको किस से 250 को 50 से गुणा गरना पड़ेगा ठीक होगे 0 का 0, 5 पंजे 25, 5 उने दसर दो 12 12,500 क्या हो जाएगा सेंटीमीटर ठीक है एक अंडा पांच रुपे का है तो ढ़ाई दर्जन अंडे कितने रुपे के होगे ढ़ाई दर्जन में कितने अंडे आ जाएगे 30 तो 30 को पांच गुणा गरे कितना आएगा 150 महिस का दिन एक मिनट में बहतर बार धर्ड़कता है तो एक घंटे में उसका दिल कितने बार धर्ड़केगा क्या करना बढ़ेगा किस से किसको बहतर को किस से करना बढ़ेगा गुणा पांच बढ़ेगा इसका मिनट में बहतर बार धर्ड़कता है तो दो गंटे में उसका कितने बाद रड़केगा यह तो एक घंटे का हो गया थो जोड़िक जोड इसी में इसको जोड़ना पड़ेगा ठीक है जीरो चार छे और हाट वैसे हम डिरेक्ट चाहिए हम किस से भी गुणा कर सकते थे साट को साट से तुमने की आई एक सोबीस से भी कर सकते थे गुणा तो भी आंसर सेमी आएगा चाहिए एंकित भाग को भिन में लिखे बताओ भिन में कितना आई है चार बटे दस वन तो त्री फोर फाइब सिक सेवन एट नाइन टैन गुणा संक्या चार अज़र 651 वा साथ 1862 में 6 के स्पानी मानु को गुणा करे बता इसमें स्थानी मान बता छे का 600 इसमें साथ 60 तो इन दुनों को गुणा जोडए आप देखो इनहीं के स्थानी मानु को जोड़ना है 600 और 60 सथ स्मिल है दस संटीमटर परिमापका एक आयत दिए परिमापका जिसकी लंबाई तिन छे दो आट और दो रेनू के बैंक खाते में इतने रुपे जमा हैं उसने बारा एक लाग पच्छी सब्सक्राइब निकाल दिये अब देखो उसके खाते में कितने वैसे थे नाइन एट सेवन फाइब डबल जिरो यह उसके खाते में दे और यह उसने निकाल दिये शिक्स डबल जिरो ठीक है निकाल दिये मतलब कम होंगे हूँ जीरो जीरो फिप्टीन में से शिक्स गया नाइन शिक्स में से फाइब गया वन यहां पर शिक्स और एट अब उसके खाते में इतने रुपे बचे हैं अगले मां उसने फिर इतने रुपे उस खाते में डाल अब किती रुपे जोड़ो विसको जीरो जीरो नइन फाइब गर नाइन वन नैन और और वन करी एक एएफ सेवन सेवन और सिक्स थाटीन और वन कोर्टीन और येट रवन तो कितने खाते में नौ लाग एक तालिस जार चार्सौ अब देखो मेरी सोच की संक्या क्या होगी यदि संख्या 100 के आदे से ज़्यादा है 100 के आदे से ज़्यादा मतलब कौन से संख्या हो सकती है 50 100 के आदा हो ना 50 उससे ज़्यादा 51 कोई सी भी हो सकती है देखो यह 5 दहाई से ज़्यादा और 6 दहाई से कम है 52 पाँ है पाँछ दही है मतलब 50 से जादा और 16 मतलब 60 से कम तो पतब 50 मेंुए जहास को प्यूवं हो सकती है इकाई का अंक दाही के अंक से दो ज्यादा है इकाई का अंक दाही के अंक से दो ज्यादा है दो अंकों का योग बारा है क्या संक्या हो गी हो बारा है चाह साट हो सकती है तिननन भीं हो सकती है, उन्चालिस हो सकती है, चहनु हो सकती है, इन्दों सनक्यों को युग बारा है न, ठिक है, मनोज ने एक कमरा बनाया, जिसके फर्स पर, वह टाइल बिछाना चाहता है, जिर्स लगाना चाहता है, अब फर्स बोलरे हैं कीесп долларов 15 फिट का है, बारा इंटू 15 पीट का मतलब है कि इन दोनों को गुणा करना है कितना हो गया वारों को 15 से गुणा करना है 12, 15, 60, 12, 12, 16, 18 तो टोटल जो कमरे का जो एरिया हमने निकाला एरिया कितना हो गया उसका 180 स्क्वाइर फीट ठीक है स्कॉयर शीट अब बोनरे की वें तीन बढ़ित नाहीं स्कॉयर फीट हो गई जाहता है जब नीन नाइन कि आणी वे लहें चाहता है चंद नाहें हाँ कितने नमें 180 में 20 कि इस नमें 100 से नहीं होता गया तो कितने टाइले लगेंगी यह आपे तीन वे तीन के 20 टाइल्स लगेंगी बढ़ जागा पुरा अमड़ा ठीक है